Hello friends, Examdwar channel में आप सभी का स्वागत है। मैं इंद्रजीत फिर से हाजिर हूँ आप सब के सामने एक नई टॉपिक लेकर, और इस टॉपिक का नाम है नई शिक्षा नीति 2020। आपको बता दें कि अभी जो एग्ज़ाम चल रहा है STET का, STETBIHAR में जो एग्ज़ाम चल रहा है, इसमें शिक्षा नीति से कई सारे शिफ्ट में प्रश्न पूछे गए हैं। किससे? शिक्षा नीति से। तो इसी विषय पर लेकर मैंने पुराना शिक्षा नीति और नई शिक्षा नीति को लेकर एक वीडियो बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं। पुराना शिक्षा नीति का वीडियो उपलब्ध है और नई शिक्षा नीति का ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, तो इसे आप ज़रूर देखें। पुराना शिक्षा नीति के लिए मैं वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो को आप ज़रूर देखें। उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूँगा। सबसे पहला लिंक ही पुरानी शिक्षा नीति का होगा, वो आप देख सकते हैं। साथ ही ये नई शिक्षा नीति ज़रूर देखें, क्योंकि इससे ज़्यादा प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अब, अब चूँकि एग्जाम अब लास्ट होने वाला है, तो अब ज़्यादा पुरानी शिक्षा नीति से तो पूछे जा चुके हैं प्रश्न, तो नई शिक्षा नीति बचती है, तो इससे अब पूछने के चांस ज़्यादा बन रहे हैं। तो ये वीडियो आप ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं नई शिक्षा नीति और पूरी डिटेल में इसे समझते हैं क्या है ये नई शिक्षा नीति। तो नई शिक्षा नीति 2020, पाँचवीं क्लास तक मातृभाषा में पढ़ाई। यही एक प्रश्न बनता है कि नई शिक्षा नीति के तहत पाँचवीं भाषा तक बच्चों को मातृभाषा में ही पढ़ाई करानी है। तो सबसे पहला प्रश्न यहीं से बनता है कि कितने क्लास तक के बच्चों को मातृभाषा में पढ़ाई जानी है। तो नई शिक्षा नीति के तहत पाँचवीं क्लास तक के बच्चों को मातृभाषा में पढ़ाई जानी है। चलिए जानते हैं इसकी बड़ी बातें क्या है। तो नई शिक्षा नीति 2020 को कैबिनेट की मंजूरी मिल गई। अब कब मिली है और कौन-कौन थे इसको घोषणा करने में, उसको देखते हैं। तो केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक और सूचना प्रकाशन प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने बुधवार को प्रेस वार्ता कर इसकी जानकारी दी। तो कौन-कौन से मंत्री थे? तो मानव संसाधन केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक और सूचना प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने इसकी घोषणा की। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं क्या है। इससे पहले 1986 में शिक्षा नीति लागू की गई थी। इससे पहले कब लागू की गई थी? तो 1986 में। और फिर 1986 में जो लागू की गई थी उसमें उन्नीस सौ बानवे में कुछ संशोधन के साथ इसे फिर से लागू किया गया, कुछ संशोधन किया गया। 1986 में लागू किया गया था, उसमें उन्नीस सौ बानवे में कुछ संशोधन किया गया था। 1986 वाला जो शिक्षा नीति थी उसमें कुछ संशोधन किया गया। यानी अब फिर कब? तो 2020 में नई शिक्षा नीति लागू की गई है। यानी पूरे 34 साल बाद, यानी 34 साल बाद देश में नई शिक्षा नीति लागू की जा रही है। कब? 1986 के बाद सीधे 20 साल बाद, 34 साल बाद लागू की जा रही है। बीच में उन्नीस सौ बानवे में कुछ संशोधन किए गए थे, लेकिन 34 साल बाद पूरी तरह से शिक्षा नीति को बदला गया है, लागू किया गया है। चलिए देखते हैं इस 2020 यानी 2020 की शिक्षा नीति में क्या है। तो पूर्व इसरो प्रमुख कस्तूरी रंगन। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो कस्तूरी रंगन रंगन की अध्यक्षता में विशेषज्ञों की टीम ने इसका मसौदा तैयार किया था, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट ने बुधवार को मंजूरी दे दी। नई शिक्षा नीति में स्कूल शिक्षा से लेकर उच्च शिक्षा तक कई बड़े बदलाव किए गए हैं, कई बड़े बदलाव किए गए हैं, वो आपको नीचे अभी मैं बताऊंगा। तो चलिए देखते हैं आगे क्या है। आगे इसकी मुख्य बातें क्या है, नई शिक्षा नीति 2020 की मुख्य बातें देखते हैं क्या क्या इसके पॉइंट है। तो मैं आपको बताता हूँ कि नई शिक्षा नीति में पाँचवीं क्लास तक मातृभाषा, स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई का माध्यम रखने की बात कही गई है। ये मैंने आपको पहले ही लाइन में बताया था कि पाँचवीं क्लास तक मातृभाषा, स्थानीय भाषा या क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई जाने की बात कही गई है नई शिक्षा नीति में। इसे क्लास आठ या उससे आगे भी बढ़ाया जा सकता है। आगे है, विदेशी भाषाओं की पढ़ाई सेकेंडरी लेवल से होगी। हालांकि नई शिक्षा नीति में यह भी कहा गया है कि किसी भी भाषा को थोपा नहीं जाएगा, बच्चों को किसी भी भाषा में ज़बरदस्ती नहीं पढ़ाया जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, अगला पॉइंट क्या है। ये सभी वो पॉइंट है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है और एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आपको जो भी मैं पॉइंट बताऊंगा उसमें प्रश्न बताऊंगा, क्या प्रश्न आ सकते हैं, क्या प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ध्यान से देखना है और अंत तक बने रहिए वीडियो के साथ, अंत तक देखिए। साथ ही पुरानी शिक्षा नीति का वीडियो का लिंक मैं डाल दूंगा, वो वीडियो भी आप जरूर देखें, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। तो चलिए देखते हैं आगे क्या है। आगे साल 2030 तक स्कूली शिक्षा में 100 परसेंट जी ई आर यानी ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो के साथ माध्यमिक स्तर तक एजुकेशन फॉर ऑल, ये महत्वपूर्ण है। क्या? एजुकेशन फॉर ऑल का लक्ष्य रखा गया है। तो आपसे एग्जाम में पूछ देगा कि एजुकेशन फॉर ऑल का लक्ष्य कब तक रखा गया है, तो ये 2030 तक रखा गया है। या फिर 2030 आपको दे देगा कि 100 परसेंट एग्जाम में पूछ देगा कि 100 percent G E R gross enrolment ratio का लक्ष्य कब तक रखा गया है, तो ये 2030 तक रखा गया है। तो यहाँ से इस टाइप के प्रश्न बनते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं क्या है। अगला पॉइंट हमारा, अभी स्कूल से दूर रह रहे दो करोड़ बच्चों को दोबारा मुख्य धारा से धारा में लाया जाएगा। दो करोड़ बच्चे, सरकार की रिपोर्ट के मुताबिक दो करोड़ बच्चे हैं जो स्कूल पहले आते थे और अब छोड़ चुके हैं, उन्हें फिर से स्कूल में लाया जाएगा, ऐसी नीति तैयार की जा रही है। इसके लिए स्कूल के बुनियादी ढांचे का विकास और नवीन शिक्षा केंद्रों की स्थापना की जाएगी। चलिए आगे देखते हैं अगला पॉइंट क्या है। अगला पॉइंट है स्कूल पाठ्यक्रम के टेन प्लस टू ढांचे की जगह अभी तक हमारा कौन सा ढांचा था, तो अभी तक टेन प्लस टू का ढांचा के तहत पढ़ाई चल रही थी, अब इसे लागू कर दिया गया। अब दूसरा ढांचा इसके बदले में आया है, तो वो क्या है, तो दो टेन प्लस टू ढांचे की जगह five plus three plus three plus four का नया पाठ्यक्रम संरचना लागू किया जाएगा। कौन सा? Five plus three plus three plus four, ये अब लागू किया जाएगा। जो कर आगे देखते हैं आगे क्या है, लागू किया जाएगा, जो क्रमशः तीन से आठ, आठ से ग्यारह और ग्यारह से चौदह और चौदह से अठारह उम्र के बच्चों के लिए है। Five plus three plus three plus four, ये इस टाइप का है, ठीक है। तो चलिए इससे आगे देखते हैं। इसमें अब तक दूर रखे गए तीन से छः साल के बच्चों को स्कूली पाठ्यक्रम के तहत लाने का प्रावधान है, जिसे विश्व स्तर पर बच्चों के मानसिक विकास के लिए महत्वपूर्ण चरण के रूप में मान्यता दी गई है। अगला पॉइंट देखते हैं। नई प्रणाली में प्री स्कूलिंग के साथ 12 साल की स्कूली शिक्षा और 3 साल की आंगनवाड़ी होगी। जो नई शिक्षा नीति लागू की गई है उसमें प्री स्कूलिंग के साथ 12 साल की स्कूली शिक्षा और 3 साल की आंगनवाड़ी होगी। सबसे पहले 3 साल बच्चा आंगनवाड़ी में पढ़ेगा, ये है। चलिए आगे देखते हैं। इसके तहत छात्रों के शुरुआती स्टेज की पढ़ाई के लिए 3 साल की प्री प्राइमरी और पहली तथा दूसरी क्लास को रखा गया है। अगले स्टेज में तीसरी, चौथी और पांचवी क्लास को रखा गया है। इसके बाद मिडिल स्कूल यानी छः से आठ कक्षा में सब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन कराया जाएगा। कब? छः से आठवीं कक्षा में बच्चों को सब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन कराया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। सभी छात्र केवल तीसरी, पांचवी और आठवीं कक्षा में ही परीक्षा देंगे। दसवीं और बारहवीं की बोर्ड की परीक्षा पहले की तरह ही जारी रहेगी, लेकिन बच्चों के समग्र विकास करने के लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए इन्हें नया स्वरूप दिया जाएगा। अब है आगे क्या है, इसके आगे पढ़ते हैं। एक नया राष्ट्रीय आकलन केंद्र यानी परख, परख का समग्र विकास के लिए कार्य प्रदर्शक आकलन, समीक्षा और ज्ञान का विश्लेषण। परख का मतलब यह है एक मानक निर्धारक निकाय के रूप में स्थापित किया जाएगा, जिसका नाम होगा क्या? परख। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। पढ़ने पढ़ने लिखने और जोड़ घटाव संख्यात्मक ज्ञान की बुनियादी योग्यता पर जोर दिया जाएगा। बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान की प्राप्ति को ही सही ढंग से सीखने के लिए अत्यंत जरूरी एवं पहली आवश्यकता मानते हुए ई एन ई पी दो हज़ार बीस, एन ई पी दो हज़ार बीस के बीच में मानव संसाधन विकास मंत्रालय दूसरा बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान पर एक राष्ट्रीय मिशन की स्थापना किए जाने पर विशेष जोर दिया गया है। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है। N C E R T आठ वर्ष की आयु तक बच्चों के लिए प्रारंभिक बचपन देखभाल और शिक्षा के लिए एक राष्ट्रीय पाठ्यक्रम और शैक्षिक ढांचा विकसित करेगा। कौन? N C E R T करेगा ये आठ साल आयु की बच्चों के लिए। चलिए अगला पॉइंट है हमारा, स्कूलों में शैक्षणिक धाराओं और पाठ्येतर गतिविधियों और व्यावसायिक शिक्षा के बीच खास अंतर नहीं किया जाएगा। ये तीनों स्कूल में शैक्षणिक धारा, पाठ्येतर गतिविधि और व्यावसायिक शिक्षा का भी स्थान दिया जाएगा, इसमें कोई अंतर नहीं होगा। सामाजिक और आर्थिक नज़रिए से वंचित समूहों की शिक्षा पर विशेष जोर दिया जाएगा, ये नई शिक्षा नीति में कहा गया है। चलिए आगे देखते हैं।
शिक्षकों के लिए राष्ट्रीय प्रोफेशनल मानक एन पी ए एस टी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा वर्ष 2022 तक विकसित किया जाएगा, जिसके तहत N C E R T, S C E R T शिक्षकों और सभी स्तरों एवं क्षेत्रों के विशेषज्ञ संगठनों के साथ परामर्श किया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सबसे ज़रूरी क्वेश्चन है। क्या मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या रखा गया है, इस टाइप का आपसे कुछ प्रश्न पूछ देगा। या शिक्षा मंत्रालय का नाम किस मंत्रालय पर रखा गया है, तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर अब शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। ये बहुत ज़रूरी, बहुत ज़रूरी है। ये आपका यहाँ से एक प्रश्न बनता है, चाहे प्रश्न किसी भी तरह से घुमा के पूछ सकता है, लेकिन ये प्रश्न है। चलिए आगे देखते हैं। इसका मतलब यह है कि रमेश पोखरियाल निशंक जो अब तक मानव संसाधन विकास मंत्री थे, अब देश के शिक्षा मंत्री कहलाएंगे। अब ये देश के शिक्षा मंत्री हो चुके हैं। चलिए, जीडीपी का छः फीसदी शिक्षा में लगाने का लक्ष्य जो अभी तक फोर पॉइंट फोर थ्री फीसदी है। अभी कितना था जीडीपी का? फोर पॉइंट फोर थ्री फीसदी है, जिसे कितना कहा गया है? छः फीसदी शिक्षा में लगाने का लक्ष्य रखा गया है। चलिए आगे देखते हैं। नई शिक्षा नीति का लक्ष्य 2030 तक 3 से 18 आयु वर्ग के प्रत्येक बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करता है। कितना? 3 से 18 वर्ष आयु के बच्चों को। चला अगला अगला देखते हैं। छठी क्लास से वोकेशनल कोर्स शुरू किए जाएंगे। इसके लिए इसके इच्छुक छात्रों को छठी क्लास के बाद से ही इंटर्नशिप करवाई जाएगी। इसके अलावा म्यूजिक और आर्ट्स को बढ़ावा दिया जाएगा, इन्हें पाठ्यक्रम में लागू किया जाएगा। कब से? तो छठी क्लास से ही इसे शुरू कर दिया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। उच्च शिक्षा के लिए एक सिंगल रेगुलेटर रहेगा। लॉ और मेडिकल शिक्षा को छोड़ समस्त उच्च शिक्षा के लिए एक एकल अति महत्वपूर्ण व्यापक निकाय के रूप में भारत उच्च शिक्षा आयोग का गठन किया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। आगे के पॉइंट है हमारे एच ई सी आई के चार स्वतंत्र वर्टिकल होंगे। विनिमय के लिए राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा नियामक परिषद, मानक निर्धारण के लिए सामान्य शिक्षा परिषद, वित्त पोषण के लिए उच्च शिक्षा अनु, अनुदान परिषद और प्रत्यायन के लिए राष्ट्रीय प्रत्यायन परिषद। उच्च शिक्षा में 2035 तक, कब तक? 2035 तक 50 फीसदी जी ई आर पहुंचाने का लक्ष्य है। फिलहाल 2018 के आंकड़ों के अनुसार जी ई आर यानी ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो कितना है अभी? तो 26.3 प्रतिशत है। अभी 26.3 प्रतिशत है।
उच्च शिक्षा में तीन दशमलव पाँच पाँच करोड़ नई सीट जोड़ी जाएगी। चलिए आगे के पॉइंट देख लेते हैं। पहली बार मल्टी मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम लागू किया जाएगा। आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि आज की व्यवस्था में अगर चार साल इंजीनियरिंग पढ़ने या छः सेमेस्टर पढ़ने के बाद किसी कारणवश आगे नहीं पढ़ पाते हैं तो आपको पास कोई उपाय नहीं होता। लेकिन मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम में एक साल के बाद सर्टिफिकेट, दो साल के बाद डिप्लोमा और तीन चार साल के बाद डिग्री मिल जाएगी। कब? एन एंट्री मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम में एक साल के बाद आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। अगर एक साल के बाद आप छोड़ देते हैं पढ़ाई तो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा एक साल का। दो साल के बाद आप छोड़ देते हैं तो दो साल का आपको डिप्लोमा का सर्टिफिकेट दिया जाएगा। अगर तीन या चार साल के बाद छोड़ते हैं या वो ख़त्म हो जाती है तो आपको डिग्री मिल जाएगी। ये सिस्टम लागू किया जाएगा। इससे उन छात्रों को बहुत फ़ायदा होगा जिनकी पढ़ाई बीच में ही किसी वजह से छूट जाती है। चलिए आगे देखते हैं। नई शिक्षा नीति में छात्रों को ये आज़ादी भी होगी कि अगर वो कोई कोर्स बीच में छोड़कर दूसरे कोर्स में दाखिला लेना चाहें तो वो पहले कोर्स से एक खास निश्चित समय तक ब्रेक ले सकते हैं और कोई दूसरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। उच्च शिक्षा में कई बदलाव किए गए हैं। जो छात्र रिसर्च करना चाहते हैं उनके लिए चार साल का डिग्री प्रोग्राम होगा। जो लोग नौकरी में जाना चाहते हैं वो तीन साल का ही डिग्री प्रोग्राम करेंगे। लेकिन जो रिसर्च में जाना चाहते हैं वो एक साल के एमए के साथ चार साल के डिग्री प्रोग्राम के बाद सीधे पीएचडी कर सकते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है जो आपको आने वाले कुछ समय बहुत ही महत्वपूर्ण होगा आपके लिए, एग्जाम के लिए। तो ये आप पूरा देखें और अंत तक देखें। आगे मैं पढ़ता हूँ क्या है। उन्हें एमफिल की ज़रूरत नहीं होगी। शोध करने के लिए और पूरी उच्च शिक्षा में एक मजबूत अनुसंधान संस्कृति और अनुसंधान क्षमता को बढ़ावा देने के लिए एक शीर्ष निकाय के रूप में नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना की जाएगी। एनआरएफ का मुख्य उद्देश्य विश्वविद्यालयों के माध्यम से शोध की संस्कृति को सक्षम बनाना होगा। एनआरएफ स्वतंत्र रूप से सरकार द्वारा एक बोर्ड ऑफ गवर्नर्स द्वारा शासित होगा। चलिए, क्या एनआरएफ। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट क्या है हमारा। तो उच्च शिक्षा संस्थानों को फीस चार्ज करने के मामले में और पारदर्शिता लानी होगी। एससी, एसटी, ओबीसी और अन्य विशिष्ट श्रेणियों से जुड़े हुए छात्रों की योग्यता को प्रोत्साहित करने का प्रयास किया जाएगा। छात्रवृत्ति प्राप्त करने वाले छात्रों की प्रगति को समर्थन प्रदान करना, उसे बढ़ावा देना और उनकी प्रगति को ट्रैक करने के लिए राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल का विस्तार किया जाएगा। नी, नीति निजी उच्च शिक्षण संस्थानों को अपने यहाँ छात्रों को बड़ी संख्या में मुफ्त शिक्षा और छात्रवृत्तियों की पेशकश करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। अगला पॉइंट है हमारा, ई पाठ्यक्रम क्षेत्रीय भाषाओं में विकसित किए जाएंगे। वर्चुअल लैब विकसित की जा रही है। क्या? वर्चुअल लैब। और एक राष्ट्रीय शैक्षिक टेक्नोलॉजी फोरम बनाया जा रहा है। अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट क्या है? तो अगला पॉइंट है हमारा, हाल ही में महामारी और वैश्विक महामारी में वृद्धि होने के परिणाम स्वरूप ऑनलाइन शिक्षा को बढ़ावा देने देने के लिए सिफारिशों के एक व्यापक सेट को कवर किया जाएगा, जिससे जब कभी और जहां भी पारंपरिक और व्यक्तिगत शिक्षा प्राप्त करने का साधन उपलब्ध होगा संभव नहीं है। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के वैकल्पिक साधनों की तैयारियों को सुनिश्चित करने के लिए स्कूल और उच्च शिक्षा दोनों को ई शिक्षा की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एक एम एच आर डी में डिजिटल अवसंरचना, डिजिटल कंटेंट और क्षमता निर्माण के उद्देश्य से एक समर्पित इकाई बनाई जाएगी। अगला पॉइंट हमारा, सभी भारतीय भाषाओं के संरक्षण, विकास और उन्हें और जीवंत बनाने के लिए नई शिक्षा नीति में पाली, फारसी और प्रकार प्राकृत भाषाओं के लिए एक Indian Institute of Translation and Interpretation राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना करने, उच्च शिक्षण संस्थानों में संस्कृत और सभी भाषा विभागों को मजबूत करने और ज़्यादा से ज़्यादा उच्च शिक्षण संस्थानों के कार्यक्रमों में कार्यक्रमों में शिक्षा के माध्यम के रूप में मातृभाषा, स्थानीय भाषा का उपयोग करने की सिफारिश की गई है। इसी के साथ हमारा ये वीडियो समाप्त होता है। आप हमारे चैनल Examdwar पे नए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले। नई शिक्षा नीति का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप इसे ज़रूर देखें। साथ ही आप हमसे WhatsApp group के माध्यम से जुड़ सकते हैं। उसके लिए ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है, वहाँ से आप सीधा हमें ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।